हेलो दोस्तों, जय हिंद, वंदे मातरम, भारत माता की जय। आप सभी का स्वागत करता हूं मैं आपके प्यारे से प्लेटफॉर्म पर। और आपको पता होगा कि आज के जितने भी Current affairs होंगे वो हम जल्दी से इस वीडियो में डिस्कस करेंगे। तो दोस्तों, इसका मोहब्बत धोखा है, पढ़ ले दोस्त मौका है। अगर आपके पास मौका है तो इस मौके को चूकिएगा मत। और रात को 9 बजे Gk और Gs की जो है सी एच एस एल और एम टी एस के लिए जो है Gk और Gs की बेहतरीन क्लास होती है, तो रात को 9 बजे लाइव आ जाएगा यहाँ पर। तो सबसे पहले तिरंगे को एक बार सैल्यूट करते हैं, जय हिंद। और इसी के साथ हम बढ़ते हैं हमारे सेशन की ओर। तो दोस्तों यहाँ पर देखिए क्वेश्चन नंबर फर्स्ट आपकी स्क्रीन पर है। हाल ही में किसने राष्ट्रीय आपातकालीन जीवन समर्थन पाठ्यक्रम की शुरुआत की है? तो दोस्तों अभी यहाँ पर बताया जा रहा है आपको कि जो राष्ट्रीय आपातकालीन जीवन समर्थन है उसकी जो है पाठ्यक्रम की शुरुआत की है। तो इस काम के लिए किस व्यक्ति ने जो है बहुत जो है योगदान दिया है? तो नरेंद्र मोदी जी जो कि हमारे पीएम है, अमित शाह जी, या फिर डॉक्टर भारती प्रवीण पवार, या फिर इनमें से कोई नहीं। तो दोस्तों आपको याद रखना होगा कि जीवन समर्थन पाठ्यक्रम की शुरुआत जो है वो हमारे डॉक्टर भारती प्रवीण पवार के द्वारा की गई है। ऑप्शन नंबर सी बिल्कुल राइट ऑप्शन हो जाएगा, आपको इस बात को नोट करना होगा। नेक्स्ट, हाल ही में किसने Wangari Maathai forest champion award 2022 जीता है? तो दोस्तों आपको पता होगा कि अभी क्या है कि बंगारी मथाई फॉरेस्ट चैंपियन चल रही थी, तो उसका जो है हर साल अवार्ड दिया जाता है। तो इस साल के लिए अवार्ड 2022 जो है वो किसने जीता है? फ्रैंक विलजेक ने, सेसिल नतजेबेट ने, कैम्बेल विल्सन ने, या फिर इनमें से कोई नहीं। तो दोस्तों आपको याद रखना होगा कि मथाई फॉरेस्ट चैंपियन अवार्ड जो है वो सेसिल नतजेबेट के द्वारा जीता गया था। ऑप्शन नंबर बी बिल्कुल राइट ऑप्शन हो जाएगा। नेक्स्ट, हाल ही में 12वीं हॉकी इंडिया सीनियर महिला राष्ट्रीय चैंपियनशिप 2022 किसने जीती है? तो दोस्तों 2022 जो है आपकी महिला राष्ट्रीय चैंपियनशिप हॉकी की बात हो रही है, कौन सी थी? 12वीं। तो आपको याद रखना होगा यहाँ पर कौन जीता है, झारखंड, कर्नाटक, ओडिशा, या फिर इनमें से कोई नहीं। तो दोस्तों याद रखिएगा कि हॉकी इंडिया सीनियर महिला राष्ट्रीय चैंपियनशिप जो है वो ओडिशा के द्वारा जीता गया है। ऑप्शन नंबर सी बिल्कुल राइट ऑप्शन हो जाएगा, ओडिशा। नेक्स्ट, हाल ही में बीएसई ने किसे अध्यक्ष के रूप में नियुक्त किया गया है? दोस्तों आपको पता होगा कि बीएसई क्या है, बॉम्बे स्टॉक एक्सचेंज है, जो कि शेयर मार्केट का जो है आ, क्या बोले कि इसे जो है शेयर मार्केट की सभी जो है काम करता है, शेयर आपको जो है प्रोवाइड करता है बीएसई। ओके, तो बीएसई का फुल फॉर्म आपसे पूछा जा सकता है कभी, बॉम्बे स्टॉक एक्सचेंज है। ओके, तो बीएसई के नए जो है किसे अध्यक्ष के रूप में नियुक्त किया गया है? अरुणा सिंह को, एम एस मंद्रा, विवेक रुमिया, या फिर इनमें से कोई नहीं। तो दोस्तों आपको याद रखना होगा एमडीएन से जो है आपका अध्यक्ष के रूप में बीएसई के अध्यक्ष जो है वो है S S Mundra. Option number B बिल्कुल राइट ऑप्शन हो जाएगा। नेक्स्ट, हाल ही में सेवेंटी फाइववा कांस फिल्म महोत्सव कहाँ शुरू हुआ है? तो दोस्तों आपको याद रखना होगा कि कांस फिल्म महोत्सव जो है वो ना तो नॉर्वे में मनाया जाता है, ना ही फ्रांस, ना ही स्वीडन में मनाया जाता है। आपका जो है दोस्तों फ्रांस का जो है फिल्म महोत्सव है, ऑप्शन नंबर सी बिल्कुल राइट ऑप्शन हो जाएगा। फ्रांस जो है दोस्तों, फ्रांस का कांस फिल्म महोत्सव ऐसा महोत्सव मनाया जाता है और इस बार कौन सा मनाया गया था? सेवेंटी फाइववा, ये भी याद रखना होगा आपको। नेक्स्ट, हाल ही में नवीन श्रीवास्तव किस देश में भारत के राजदूत बने हैं? तो दोस्तों आपको याद रखना होगा कि हर देश में जो है हमारे राजदूत होते हैं, तो इसी को ध्यान में रखते हुए श्रीवास्तव जी, नवीन श्रीवास्तव जी जो है अभी भारत के राजदूत बने हैं, तो किस देश में अभी वो कार्य करेंगे? मिस्र में, यूक्रेन, नेपाल या फिर इनमें से कोई नहीं। तो दोस्तों आपको याद रखना होगा कि नेपाल जो है हमारा, वहाँ पर भारत के राजदूत के रूप में नवीन श्रीवास्तव को घोषित किया गया है। ऑप्शन नंबर सी बिल्कुल सही ऑप्शन हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं यहाँ पर, हाल ही में गोपाल विट्ठल को किस कंपनी का एमडी एंड सीईओ नियुक्त किया गया है? मैंने आपको सौ बार बताया, एमडी का फुल फॉर्म होता है मैनेजिंग डायरेक्टर और सीईओ का फुल फॉर्म होता है चीफ एग्जीक्यूटिव ऑफिसर। तो अभी जो है गोपाल विट्ठल जो है दोस्तों उसे किस देश जो है किस कंपनी के एमडी एंड सीईओ बनाए गए हैं? तो इस बात को याद रखिए यहाँ पर कि आपकी जो जोमेटो है उसके नहीं है, पेटीएम के नहीं, लेकिन एयरटेल जो है दोस्तों बिल्कुल सही ऑप्शन होगा एयरटेल। एयरटेल के एमडी एंड सीईओ के रूप में गोपाल विट्ठल को घोषित किया गया है। ऑप्शन नंबर बी बिल्कुल राइट ऑप्शन यहाँ पर आपका हो जाएगा। नेक्स्ट, हाल ही में कौन अमेरिका की राष्ट्रीय विज्ञान अकादमी के लिए चुने गए हैं? तो दोस्तों आपको याद रखना होगा यहाँ पर कि जो हमारी अमेरिका की राष्ट्रीय विज्ञान अकादमी जो है दोस्तों उसके लिए चुने जाने वाले व्यक्ति कौन है? रामबाबू प्रसाद, संजीव बजाज, डॉक्टर कमल बावा या फिर इनमें से कोई नहीं। तो दोस्तों आपको जो है इसका राइट ऑप्शन बताना होगा कमेंट बॉक्स में। मैं वेट करूंगा कि सबसे पहले किस बच्चे की कमेंट आती है। ओके, नेक्स्ट, हाल ही में एल एन टी के M D and C E O के रूप में कौन नियुक्त हुए हैं? तो दोस्तों याद रखिए कि एल एन टी के M D and C E O के रूप में जो है अभी कौन नियुक्त हुए हैं? तरुण कपूर, एस एन सुब्रमण्यम, नरेश कुमार या फिर इनमें से कोई नहीं। तो एल एन टी के लिए आपको याद रखना होगा एस एन सुब्रमण्यम को। नेक्स्ट, हाल ही में कौन सा देश एक्स वी विश्व वानिकी कांग्रेस की मेजबानी करेगा? तो दोस्तों आपको याद रखना होगा कि एक्स वी विश्व वानिकी कांग्रेस की मेजबानी कौन सा देश करने वाला है? दक्षिण कोरिया, चीन, थाईलैंड या फिर इनमें से कोई नहीं। तो आपको याद रखना होगा यहाँ पर थाईलैंड को। नेक्स्ट, हाल ही में किसे सर्वोच्च ब्रिटिश मानद पुरस्कार मिला है? तो दोस्तों आपको यहाँ पर याद रखना होगा कि सबसे जो है मानद पुरस्कार ब्रिटिश का किसे कहा जाए वो किसे मिला है? अमर मित्रा, एम्बर ब्रैकन, अजय पीरामल या फिर इनमें से कोई नहीं। तो आपको याद रखना होगा अजय पीरामल को यहाँ पर। नेक्स्ट, हाल ही में किस पर्वतारोही ने सोलहवीं बार माउंट एवरेस्ट फतह किया है? तो दोस्तों उन्होंने जो है ऑलरेडी फिफ्टीन बार तो जो है फतह कर चुके थे और इसको मिलाकर सोलह बार हुआ है। एक बार ओके तो बता दीजिए सोलह बार हो गया। तो सोलहवीं बार माउंट एवरेस्ट फतह करने वाले व्यक्ति का नाम बता दीजिए यहाँ पर। अनास्तासिया पाम्बलुचेकोवा, कैंटन कुल, ऑन सेवर या फिर इनमें से कोई नहीं। तो दोस्तों राइट ऑप्शन होगा आपका कैंटन कुल। ओके, इसे याद कर लेना। नेक्स्ट, हाल ही में कौन सा देश जर्मनी को पछाड़कर चौथा सबसे बड़ा वाहन बाजार बना है? तो दोस्तों सबसे अच्छा क्वेश्चन इस क्लास का आप मान लीजिए तो ये वाला क्वेश्चन है, क्योंकि जर्मनी जो है दोस्तों उसको पछाड़कर अभी हमारा भारत, हमारा इंडिया जो है वो वाहन बाजार में सबसे ऊपर आने वाला है। तो जो है चौथे नंबर पर इंडिया आ चुका है हमारा भारत, तो खुशी की बात होनी चाहिए क्योंकि भारत जो है विकासशील कंट्री, विकास कर रहे तो अच्छी बात है। जर्मनी को पछाड़कर चौथा जो है स्थान प्राप्त कर लिया है भारत ने। नेक्स्ट, हाल ही में कहा सुपोषित माँ अभियान के दूसरे चरण की शुरुआत हुई है? तो दोस्तों आपको याद रखना होगा कि सुपोषित माँ अभियान के दूसरे चरण की शुरुआत कहाँ पर हुई है? जयपुर में, कोटा में, जैसलमेर में या फिर इनमें से कोई नहीं। तो आपको याद रखना होगा यहाँ पर कोटा को ऑप्शन नंबर बी बिल्कुल राइट ऑप्शन हो जाएगा। तो दोस्तों आज के जितने भी करंट अफेयर्स थे आपके वो यहाँ पर फिनिश होते हैं। Thank you, thank you very much, have a nice day.